नमस्कार, आप देख रहे हैं Jio news. तो दोस्तों वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक Jio news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर Jio news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
हाथरस में हुई घटना को लेकर कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने सीएम योगी आदित्यनाथ से इस्तीफे की मांग की। जी हां, कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने उत्तर प्रदेश के हाथरस जिले में सामूहिक दुष्कर्म का शिकार हुई पीड़िता पर पुलिस द्वारा कथित तौर पर अंतिम संस्कार किए जाने को लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का इस्तीफा मांगा और आरोप लगाया कि राज्य की भाजपा सरकार में सिर्फ अन्याय का बोलबाला है। उन्होंने ट्वीट किया कि रात को 2:30 बजे परिजन गिड़गिड़ाते रहे, लेकिन हाथरस की पीड़िता के शरीर को उत्तर प्रदेश प्रशासन ने जबरन जला दिया। जब वह जीवित थी तब सरकार ने उसे सुरक्षा नहीं दी, जब उस पर हमला हुआ सरकार ने समय पर उसका इलाज नहीं दिया। कांग्रेस की उत्तर प्रदेश प्रभारी ने दावा किया कि पीड़िता की मृत्यु के बाद सरकार ने परिजन से बेटी के अंतिम संस्कार का अधिकार छीना और मृतका को सम्मान नहीं दिया। घोर अमानवीयता, आपने अपराध रोका नहीं बल्कि अपराधियों की तरह व्यवहार किया, अत्याचार रोका नहीं, एक मासूम बच्ची और उसके परिवार पर दोगुना अत्याचार किया। उन्होंने कहा कि योगी आदित्यनाथ, आप इस्तीफा दो, आपके शासन में न्याय नहीं सिर्फ अन्याय का बोलबाला है। देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के 86,821 नए मामले हुए दर्ज, पीड़ितों का आंकड़ा 63 लाख के पार पहुंचा। जी हां, भारत में पिछले 24 घंटों में सामने आए 86,821 नए कोरोना मामले और 1,181 लोगों के जान जाने के साथ देश में संक्रमण के कुल मामले बढ़कर 63,12,584 हो गए हैं। दर्ज किए गए कुल मामलों में से 9,40,705 मामले वर्तमान में सक्रिय हैं, तो वहीं 52,73,201 लोगों को ठीक होने के बाद छुट्टी दे दी गई है, जबकि 98,678 लोगों ने इस बीमारी के कारण दम तोड़ दिया है। स्वास्थ्य विभाग और परिवार कल्याण मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार देश में रिकवरी की दर 83.53% है, जबकि मरने वाले लोगों की दर घटकर 1.56% हो गई है। महाराष्ट्र में अब तक कुल 13,84,446 मामलों के साथ सबसे खराब स्थिति वाला राज्य बन गया है, तो वहीं महाराष्ट्र में 36,663 लोगों की जान चली गई है। भारत में कोरोना के बढ़ते हुए मामलों को लेकर डीजीसीए का बड़ा फैसला, इंटरनेशनल कमर्शियल पैसेंजर फ्लाइट्स के निलंबन को 31 october तक बढ़ाया गया। जी हां, देश में जारी कोरोना के बीच केंद्र सरकार की तरफ से अनलॉक 5 की गाइडलाइंस जारी हुई है। गृह मंत्रालय की तरफ से जारी गाइडलाइंस के अनुसार 15 october से सिनेमाघरों और मल्टीप्लेक्स को उनकी बैठने की क्षमता के 50% के साथ खोला जा सकता है। तो वहीं अनलॉक 5.0 में इंटरनेशनल कमर्शियल उड़ानों को लेकर रियायत नहीं दी गई है, बल्कि इन उड़ानों को देश में बढ़ते हुए कोरोना के मामलों को देखते हुए डीजीसीए ने इनके निलंबन को 31 october तक बढ़ा दिया है।
देश में कोरोना के बढ़ते हुए मामलों को लेकर डीजीसीए की तरफ से एक बैठक हुई। इस बैठक में इंटरनेशनल कमर्शियल उड़ानों के बारे में यह निर्णय लिया गया। वहीं इसके पहले डीजीसीए ने इंटरनेशनल कमर्शियल उड़ानों की आवाजाही पर 30 सितंबर तक रोक लगाई थी। महाराष्ट्र में लॉकडाउन 31 october तक बढ़ा। होटल बार को 5 तारीख से 50% क्षमता के साथ संचालित करने की इजाज़त। जी हां, भारत में कोरोना महामारी का प्रकोप कम होने का नाम नहीं ले रहा है। इस बीमारी से पीड़ित मरीजों की संख्या भी बढ़ रही है। कोरोना की वैक्सीन जब तक बाजार में नहीं आ जाती तब तक इससे निजात नहीं मिलने वाली है। देश में कोविड-19 को लेकर महाराष्ट्र टॉप पर बना हुआ है। इसी बीच महाराष्ट्र से खबर है कि यहां पर लॉकडाउन को 31 october तक बढ़ा दिया गया है। आपको बता दें कि भले ही महाराष्ट्र की उद्धव ठाकरे सरकार ने लॉकडाउन को 31 october तक बढ़ाया हो, लेकिन 5 october से 50% क्षमता के साथ होटल्स, फूड कोर्ट्स, रेस्टोरेंट और बार को खोलने की इजाज़त दी गई है। तो वहीं इससे पहले महाराष्ट्र सरकार ने धूम्रपान को बढ़ावा न देने के मद्देनज़र खुली बीड़ी और सिगरेट पर बैन लगाने का फैसला किया था, जिसके बाद सूबे में पान बीड़ी विक्रेता एक बीड़ी या फिर सिगरेट भी नहीं बेच सकते हैं। मायावती का जुबानी हमला, सीएम योगी आदित्यनाथ सरकार चलाने में सक्षम नहीं, यूपी में लगाया जाए राष्ट्रपति शासन। जी हां, उत्तर प्रदेश के हाथरस में हुए कथित गैंगरेप के मामले पर जमकर राजनीति हो रही है। इसी क्रम में उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री और बहुजन समाज पार्टी के प्रमुख मायावती ने योगी सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पद से हटने और सूबे में राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग की है। न्यूज एजेंसी एएनआई से बातचीत करते हुए बीएसपी सुप्रीमो ने कहा कि हाथरस की घटना के बाद मुझे ऐसा लग रहा था कि शायद यूपी सरकार कुछ हरकत में आएगी। यूपी के मनचले लोग जो बहन बेटियों का उत्पीड़न कर रहे हैं उन पर अंकुश लगाएगी, पर ऐसा नहीं हुआ। आज सुबह मैंने बलरामपुर की एक घटना news में देखी जिसने मुझे झकझोर कर रख दिया है। मायावती ने आरोप लगाया कि उत्तर प्रदेश में वर्तमान भाजपा सरकार में कानून का नहीं बल्कि गुंडों, बदमाशों, माफियाओं, बलात्कारियों और अन्य अराजक तत्वों का राज चल रहा है। यहाँ की कानून व्यवस्था पूरी तरह से दम तोड़ चुकी है।